ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं लता देवी चौहान। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। प्रदेश में लगातार हो रही बारिश से जनजीवन प्रभावित, कई नदी नाले उफान पर। बीजापुर और सुकमा जिले में अंदरूनी गांवों का सड़क संपर्क टूटा। आगामी 24 घंटों के दौरान रायपुर, दुर्ग, बिलासपुर और बस्तर संभाग के कुछ स्थानों पर भारी वर्षा की चेतावनी। मुख्यमंत्री ने सभी जिला कलेक्टरों और पुलिस अधीक्षकों को भारी बारिश की स्थिति पर नजर रखते हुए आपदा प्रबंधन उपाय सुनिश्चित करने के निर्देश दिए। सुकमा जिले में सुरक्षा बलों ने तीन माओवादियों को किया गिरफ्तार और राष्ट्र आज पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की दूसरी पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि दे रहा है। समाचार विस्तार से। प्रदेश में बीते 24 घंटों से हो रही लगातार बारिश से जनजीवन प्रभावित हुआ है। कई नदी नाले उफान पर हैं, वहीं निचली बस्तियों में बारिश का पानी भर गया है। इसके अलावा जिला मुख्यालयों से दूरस्थ इलाकों का सड़क संपर्क भी टूट गया है। बीजापुर जिले के मिनगाछल नदी का जलस्तर बढ़ने से राष्ट्रीय राजमार्ग क्रमांक एक पर आवागमन बाधित हुआ है। जिले के मिनगाचाल स्थित सीआरपीएफ कैंप में भी पानी भर जाने से जवानों को दूसरी जगह शिफ्ट किया गया है।
बीजापुर जिले में पिछले आठ दिनों से लगातार हो रही मूसलाधार बारिश के कहर ने लोगों के जनजीवन को अस्त व्यस्त कर दिया। जल भराव के चलते बीजापुर जिला टापू के साथ जिले के सैकड़ों गांव भी जिला मुख्यालय से संपर्क से टूट गया। वहीं प्रशासन तीन सौ अठारह सुरक्षाकर्मी और दो सौ अठारह ग्रामीणों को रेस्क्यू कर डूबने से बचाया। बीजापुर जिले के एनएच एक में भी छोटे बड़े नदी नालों का पानी तेज बहाव के होने के कारण राज्य मुख्यालय से भी जिला का संपर्क टूटा हुआ है। बिजली के पोल पर पेड़ गिर जाने से भोपालपट्टनम, भैरमगढ़ ब्लॉक समेत कई इलाकों में बिजली नहीं है, न ही संचार सेवा के साथ जिले में कोई संपर्क हो रहा है। चार सुरक्षा कैंप में बाढ़ का पानी भर जाने से तीन सौ अठारह जवानों को सुरक्षित निकाला गया है। दो सौ अठारह ग्रामीणों को डुबान क्षेत्र से निकालकर राहत शिविर में रखा गया है। के संतोष कुमार, बीजापुर, आकाशवाणी।
वहीं सुकमा जिले में हो रही लगातार बारिश से नदी नाले उफान पर हैं और कई गांवों का सड़क संपर्क टूट गया है। शबरी नदी का जलस्तर खतरे के निशान के करीब पहुंच गया है।
सुकमा जिले में लगातार हो रही बारिश के चलते सबरी नदी का जल स्तर खतरे के निशान के करीब पहुंच चुका है, जबकि प्रशासन ने एहतियातन कोंटा के पुरानी बस्ती को खाली कराने का निर्देश दिया है, जबकि अतुलपारा पोलमपल्ली का मार्ग प्रशासन ने एहतियात के तौर पर सील कर दिया है। वहीं सुकमा जिले को तेलंगाना की राजधानी से जोड़ने वाली राष्ट्रीय राजमार्ग में पानी आने की वजह से आवागमन पूरी तरह से बंद है। प्रशासन ने सभी अधिकारियों को भी अलर्ट जारी किया है। सुकमा से विष्णु प्रताप सिंह राठौर, आकाशवाणी के लिए।
इधर महासमुंद जिले के बसना विकासखंड के अंतर्गत दुधीपाली, छुरिया नाला और सुरंगी नाले का पानी सड़क के ऊपर से बह रहा है, जिससे इस मार्ग पर आवाजाही बाधित हुई है। लगातार बारिश के चलते बसना बिलाईगढ़ बिलासपुर मुख्य मार्ग भी अवरुद्ध हो गया है। बसना में दो सौ दो किलोमीटर बारिश से सड़कों और निचली बस्तियों में पानी भर गया है।
महासमुंद जिले में बीते 12 घंटे से हो रही अनवरत बारिश से जनजीवन प्रभावित है। कल रात से हो रही बारिश की बूंदें आज दोपहर तक नहीं थमी, जिससे लोग घर से नहीं निकल पाए। भारी बारिश को देखते हुए जिला मुख्यालय स्थित बाढ़ नियंत्रण कक्ष को अलर्ट कर दिया गया है। लगातार हो रही बारिश से बसना क्षेत्र के सुरंगी नाला और गिद्धली नाला उफान पर हैं। पिथौरा ब्लॉक के रेमड़ा गांव में एक मकान ढह जाने से किसान परिवार बाल बाल बचे। मौसम विभाग द्वारा भारी बारिश की चेतावनी के मद्देनजर कलेक्टर स्थिति पर स्वयं नजर रखे हुए हैं। कलेक्टर ने नदी तट के गांव में हाई अलर्ट जारी किया है। गांव में मुनादी कराई जा रही है। आनंद राम साहू, आकाशवाणी समाचार, महासमुंद।
दूसरी ओर राजनांदगांव और कोंडागांव जिले में भी लगातार बारिश के कारण निचली बस्तियां जलमग्न हो गई हैं। बलौदाबाजार जिले में बारिश के कारण नदी नालों में बाढ़ की स्थिति निर्मित हो गई है। इसके अलावा प्रदेश में लगातार बारिश के कारण विभिन्न सिंचाई जलाशयों में पानी की आवक बढ़ गई है। इस बीच कोरबा जिले के बांगो बांध के पांच गेट खोल दिए गए हैं। बांध से लगभग पच्चीस हजार क्यूसेक पानी छोड़ा जा रहा है। इस बीच प्रदेश में अगले चौबीस घंटों के दौरान अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। वहीं रायपुर, दुर्ग, बिलासपुर और बस्तर संभाग में कुछ स्थानों पर भारी वर्षा होने की चेतावनी भी दी गई है। मौसम विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक एक निम्न दाब का क्षेत्र झारखंड और उसके आसपास स्थित है। इसके साथ ही एक ऊपरी हवा का चक्रीय चक्रवाती घेरा सात दशमलव छह किलोमीटर की ऊंचाई पर बना हुआ है। इसी तरह एक मानसून द्रोणिका भी छत्तीसगढ़ से होकर गुजर रही है। इसके प्रभाव से प्रदेशभर में रूक रूककर बारिश हो रही है। इधर मुंगेली जिले में लोरमी क्षेत्र के कोसमतरा और भाटागांव में भी आकाशीय बिजली गिरने से तीन लोगों की मौत हो गई। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने प्रदेश में लगातार हो रही बारिश को देखते हुए सभी जिला कलेक्टरों और पुलिस अधीक्षकों को सतर्क रहने के निर्देश दिए हैं। साथ ही उन्होंने प्रभावित क्षेत्रों में बाढ़ जैसी किसी भी स्थिति पर नजर रखते हुए आपदा प्रबंधन संबंधी सभी आवश्यक उपाय सुनिश्चित करने को कहा है। मुख्यमंत्री ने बाढ़ प्रभावित इलाकों में यदि कहीं कोई क्षति हुई है तो उसका जल्द आकलन करने और प्रभावितों को तत्काल आवश्यक सहायता मुहैया कराने को कहा है। मुख्यमंत्री ने कहा कि बारिश को देखते हुए सभी नियंत्रण कक्ष पूरी तरह मुस्तैद रहें और नदी नालों के पानी के स्तर पर निरंतर नजर रखी जाए। बारिश के दौरान जल जनित रोगों को देखते हुए सभी आवश्यक चिकित्सकीय व्यवस्थाएं भी सुनिश्चित की जाएं। मुख्यमंत्री ने आपदा प्रबंधन दल को सतर्क रहने और समय पूर्व सभी आवश्यक व्यवस्थाएं सुनिश्चित करने के भी निर्देश दिए हैं।
छत्तीसगढ़ में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या पंद्रह हजार को पार कर गई है। वहीं फिलहाल चार हजार आठ सौ पैंसठ कोरोना संक्रमित मरीजों का इलाज विभिन्न अस्पतालों में चल रहा है। इस बीच कल देर रात तक चार सौ छियासी कोरोना पॉजीटिव मरीजों की पहचान की गई। वहीं कोरोना संक्रमित चार मरीजों की मौत हो गई। इन्हें मिलाकर प्रदेश में अब तक एक सौ चौंतीस कोरोना पॉजीटिव मरीजों की मौत हो चुकी है। दुर्ग जिले में आज इकतीस नए कोरोना संक्रमित मरीजों की पहचान की गई है। इनमें बीएसएफ के तीन जवान भी शामिल हैं। वहीं बालोद जिले में भी इकतीस कोरोना पॉजीटिव मरीज मिले हैं। इधर अंबिकापुर में दस नए कोरोना पॉजीटिव मरीज मरीजों की पुष्टि हुई है। वहीं रायगढ़ जिले में तीस नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। इनमें एक तहसीलदार और एक नायब तहसीलदार भी शामिल हैं। पूंजी पथरा थाने के एक आरक्षक की रिपोर्ट कोरोना पॉजीटिव आने के बाद थाने को सील कर दिया गया है। इसी तरह बिलासपुर जिले में नगर निगम के सभापति सहित उन्नीस नए कोरोना संक्रमित मरीजों की पुष्टि हुई है। राजनांदगांव जिले के मुख्य चिकित्सा और स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर मिथिलेश चौधरी ने स्पष्ट किया है कि किसी भी व्यक्ति के कोरोना पॉजीटिव पाए जाने पर स्वास्थ्य विभाग को डेढ़ लाख रूपए मिलने की बात पूरी तरह से अफवाह और निराधार है। डॉक्टर चौधरी ने बताया कि किसी भी व्यक्ति के कोरोना पॉजीटिव आने पर राज्य शासन के प्रावधान और कोरोना प्रोटोकॉल के अनुसार मरीजों का उपचार किया जाता है। ऐसा कोई प्रावधान नहीं है कि प्रति मरीज डेढ़ लाख रूपए की राशि प्राप्त हो, जबकि सोशल मीडिया और अन्य माध्यमों पर इसको लेकर भ्रामक जानकारी आ रही है। उन्होंने लोगों से अपील की है कि ऐसे अफवाहों में न आए और कोरोना के लक्षण पाए जाने पर सैंपल देकर कोरोना संक्रमण की रोकथाम में सहयोग करें। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle C G AIR news और हमारा यूट्यूब चैनल है छत्तीसगढ़ एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। कोरोना संकट काल में ऑनलाइन शिक्षा को आसान बनाने के लिए पढ़ई तुहर द्वार कार्यक्रम के अंतर्गत स्कूल शिक्षा विभाग और एनआईसी ने मिलकर एक एंड्रॉयड ऐप तैयार किया है। इस ऐप के माध्यम से विद्यार्थी इंटरनेट उपलब्ध होने पर अपने पाठ्यक्रम से संबंधित कंटेंट डाउनलोड कर सकेंगे। डाउनलोड किए गए वीडियो तथा अन्य कंटेंट को इंटरनेट उपलब्ध नहीं होने पर भी ऑफलाइन देखा जा सकेगा। यह ऐप दूरस्थ अंचलों के विद्यार्थियों के लिए काफी उपयोगी साबित होगा। इस ऐप को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड किया जा सकता है। उल्लेखनीय है कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने स्कूलों के विद्यार्थियों को घर बैठे पढ़ाई के लिए ऑनलाइन सुविधा उपलब्ध कराने के लिए लॉकडाउन के दौरान अप्रैल माह में पढ़ई तुहर द्वार वेबसाइट की शुरूआत की थी। छत्तीसगढ़ विधानसभा के नए भवन का भूमिपूजन और शिलान्यास समारोह 28 अगस्त को नवा रायपुर में आयोजित किया जाएगा। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने इस समारोह में शामिल होने के लिए कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी और सांसद राहुल गांधी को आमंत्रण भेजा है। श्री बघेल ने पत्र लिखकर श्रीमती गांधी को समारोह में मुख्य अतिथि और राहुल गांधी को अति विशिष्ट अतिथि के रूप में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए शामिल होने का आग्रह किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 30 अगस्त को आकाशवाणी पर मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों के साथ अपने विचार साझा करेंगे। मासिक रेडियो कार्यक्रम की यह अड़सठवीं कड़ी होगी। श्री मोदी ने लोगों को आगामी मन की बात कार्यक्रम में अपने विचार साझा करने के लिए आमंत्रित किया है। लोग एक आठ शून्य शून्य एक एक सात आठ शून्य शून्य पर अपने विचार रिकॉर्ड करा सकते हैं और नमो ऐप ओपन फोरम या माई जीओवी पर भी अपने विचार लिख सकते हैं। इसके साथ ही लोग एक नौ दो दो पर मिस कॉल देकर और एसएमएस पर प्राप्त लिंक के जरिए भी सीधे अपने सुझाव दे सकते हैं। जम्मू कश्मीर में माता वैष्णो देवी तीर्थ यात्रा आज से फिर शुरू हो गई है। कोरोना संक्रमण के कारण यह 18 मार्च से बंद थी। श्रद्धालुओं को मास्क और फेस कवर अनिवार्य रूप से लगाना होगा। मोबाइल फोन में आरोग्य सेतु ऐप इंस्टॉल करना होगा। यात्रा मार्ग के प्रत्येक प्रवेश स्थल पर थर्मल स्कैनिंग की जाएगी। तीर्थयात्री वेबसाइट पर ऑनलाइन पर्ची ले सकते हैं। सुकमा जिले में आज सुरक्षा बलों ने तीन माओवादियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस अधीक्षक शलभ सिन्हा ने बताया कि सुरक्षा बलों की टीम ने घेराबंदी कर इन माओवादियों को जगरगुंडा क्षेत्र से पकड़ा है। इन माओवादियों पर जगरगुंडा इलाके की कई हिंसक वारदातों में शामिल रहने का आरोप है। साथ ही इनके खिलाफ विभिन्न थानों में अपराध भी दर्ज हैं। राष्ट्र आज पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की दूसरी पुण्यतिथि पर उन्हें श्रद्धांजलि दे रहा है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह सहित अनेक वरिष्ठ नेताओं ने नई दिल्ली स्थित पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की समाधि सदैव अटल पर जाकर उन्हें श्रद्धांजलि दी। इधर छत्तीसगढ़ में भी स्वर्गीय वाजपेयी की पुण्यतिथि पर विभिन्न कार्यक्रम आयोजित कर उन्हें श्रद्धासुमन अर्पित किए जा रहे हैं। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदेव साय ने अपने रायपुर स्थित निवास में स्वर्गीय वाजपेयी के तैलचित्र के समक्ष दीप प्रज्वलित कर उन्हें श्रद्धांजलि दी। इसी तरह राजनांदगांव में भाजपा कार्यकर्ताओं ने स्वर्गीय वाजपेयी की पुण्यतिथि मनाई और उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। वहीं मुंगेली जिले में भी स्वर्गीय वाजपेयी की पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि कार्यक्रम का आयोजन किया गया। उल्लेखनीय है कि स्वर्गीय वाजपेयी का जन्म 25 दिसंबर 1924 को मध्यप्रदेश के ग्वालियर में हुआ था। वे तीन बार भारत के प्रधानमंत्री रहे।
उन्हें वर्ष 2015 में देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न प्रदान किया गया। श्री वाजपेयी ने अनेक कविताएं भी लिखीं। अब कुछ अन्य खबरें संक्षिप्त में। स्कूल शिक्षा मंत्री डॉक्टर प्रेमसाय सिंह टेकाम ने अपने बस्तर प्रवास के दौरान बस्तर विधानसभा क्षेत्र की ग्राम पंचायत भाटपाल में आमचो बस्तर रेडियो कार्यक्रम का अवलोकन किया। महासमुंद जिला अस्पताल में किडनी रोग से पीड़ित मरीजों के लिए निःशुल्क डायलिसिस की सेवाएं कल सत्रह अगस्त से शुरू हो जाएंगी। सूरजपुर जिले के प्रतापपुर वन परिक्षेत्र में एक और हाथी की मौत हो गई है। इसे मिलाकर प्रदेश में पिछले तीन महीनों के दौरान आठ हाथियों की मौत हो चुकी है। रायगढ़ जिले के खरसिया थाना अंतर्गत एड़ू गांव में एक व्यक्ति अपने तीन बच्चों के साथ मांड नदी में कूद गया। गोताखोरों की मदद से इनकी तलाश की जा रही है। महासमुंद जिले के बागबाहरा थाना क्षेत्र में तालाब में डूबने से एक व्यक्ति की मौत हो गई। जांजगीर चांपा जिले के पीथमपुर गांव में दो पक्षों के बीच हुए विवाद के बाद पुलिस ने तैंतीस आरोपियों को गिरफ्तार किया है। बिलासपुर जिले के मस्तूरी थाना क्षेत्र के अंतर्गत ग्राम भानेसर से एक युवक के अपहरण मामले में पुलिस ने चार आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। महासमुंद जिले के बरोंडा स्थित शासकीय बाल संप्रेषण गृह से ग्रिल तोड़कर फरार हुए तीन अपचारी बालकों को फिंगेश्वर पुलिस ने खोज निकाला है। कोरिया जिले के भरतपुर के ग्राम रेंद में आकाशीय बिजली की चपेट में आने से दस मवेशियों की मौत हो गई है। कबीरधाम जिले में लोहारा और चिल्फी पुलिस ने एक वाहन से दो सौ चौंतीस बल्क लीटर अंग्रेजी शराब जब्त की है। इस मामले में पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। और महासमुंद जिले के सांकरा पुलिस ने संतावन किलो गांजा के साथ दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश में लगातार हो रही बारिश से जनजीवन प्रभावित, कई नदी नाले उफान पर। बीजापुर और सुकमा जिले में अंदरूनी गांवों का सड़क संपर्क टूटा। आगामी 24 घंटों के दौरान रायपुर, दुर्ग, बिलासपुर और बस्तर संभाग में कुछ स्थानों पर भारी वर्षा की चेतावनी। मुख्यमंत्री ने सभी जिला कलेक्टरों और पुलिस अधीक्षकों को भारी बारिश की स्थिति पर नजर रखते हुए आपदा प्रबंधन उपाय सुनिश्चित करने के दिए निर्देश। सुकमा जिले में सुरक्षा बलों ने तीन माओवादियों को किया गिरफ्तार। और राष्ट्र आज पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की दूसरी पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि दे रहा है। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।